हलो दोस्तो कैसे हो आप सब लोग हिमाचली हरबल आपका एक बर पेड़ से स्वागत करता है दोस्तो आज हम उस ओस्तिय पेड़ की बात कर रहे हैं जो आसपास कही जगों पे दिख जाता है सडकों के किनारे या कहीं भी पार्ग में कहीं भी आपको पेड़ आपको दिखाई दे जाएगा लेकिन बहुत से लोग उसके उस्तिय गुणों के बारे में कुछ नहीं जानते हैं दोस्तो उस पेड़ का नाम है अर्चुन पेड़ पुराने समय में जो हमारे बुजूर्ग होते थे दोस्तों वो इसकी च्छाल का चूर्ड मनाके काडा या रिस्ट कई बिमारीं को दूर करने में इसका प्रयोग करते थे खास कर दोस्तों उच रक्त चाप याने की हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट प्रॉब्लम हिरते रोग को दूर करने के लिए विशेस उप्योगी है अर्चुन की च्छाल दोस्तों आज आपको अर्चुन च्छाल के कुछ फायदों के बारे में बताएंगे अगर आपको इन प्रॉब्लम का चुरुबाती लक्षर में पता चल जाता है और आप अर्चुन च्छाल का प्रयोग उसमें करते हो तो आप उन बड़ी से बड़ी बिमारीं से बच सकते हो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे अर्चुन च्छाल से होने वारे फायदों के बारे में और कैसी बीमारीं की रोप्ताम की जा सकती है अर्चुन च्छाल से तो वीडियो आप लाज सकते हैं कब बिल्कुल भी स्किप मत किजिएगा दोस्तों और साथ अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो हिमाचली हरवर को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों हार्ट्रोग जैसे की अनीमित धड़कन सूजय नाधी को दूर करने के लिए आर्टून छाल का प्रयोग कर सकते हो ईवन जो हार्ट स्ट्रोग होते हैं उसके खत्रे को भी कम करती ह आर्टून की चाल दोस्तों उसके लिए आपको आर्टून की चाल और जंगली प्याज को पीस कर समान मात्रा में चूण बना लेना है और उस चूण का प्रयोग आधा चमच रोज दूद के साथ लेने से आपकी हार्ट की जितनी भी प्रॉब्लम से दोस्तों दूर हो जाए दोस्तों उसके लिए आपको क्या करता है कुछ जादा नहीं करना आर्टून की चाल लेनी है उसका पाउडर बनाना है और दो गिलास पारी में उसको डोज उबालना है जब पानी आधा रह जाए तो उसका सुभा और साम खाली बेट सेवन करना है बस इतना सा प्रयोग करन चाल का बारिक पाउडर ताजी हरी अडूसे की पत्तों का रस मिलाके उन्हें सुखा लेना है फिर उस चून को श्चहत के साथ मिलाकर खाना है आपकी खांसी दूर हो जाएगी स्किन प्रॉब्लम के लिए भी आर्जुन की चाल का असर बहुत दी जादा दोस्तों प्रभाव सालिक होता है स्किन प्रॉब्लम के लिए दोस्तों आप उसका फेस बैक बना सकते हैं जिसमें आप डालोगे आर्जुन प्रिक्ष की चाल, बादाम, हल्दी और कपूर इन सबी चीज़ों को एक समान मातरा में पीस लेना है और उसे उप्रन की तरह अपने चेहरे पे लगाना है उससे दोस्तों आपके चेहरे के सारे लिंकल्स, बिंबल, सब कुछ दूर हो जाएंगे और चेहरे में निखार आ जाएगा जिनको पेशाब में रुकावट की प्रॉबलम है दोस्तों उनके लिए आरचुन की चाल का बना काड़ा एक राम बांड ओशिधी का काम करता है दोस्तों उसके लिए आपको आरजुन की चाल को पीस कर दो कप पानी में बाल लेना है जब वो आधा रह जाए तो उसे ठंडा होने देना है उसके बाद उसको रोगी को पिलाना है ऐसा अगर आप दिन में एक बार करोगे तो उसकी पेशाब के रुकावट दूर हो जाए दो अगर आपको इस वीडियो से लेटेट कोई भी सवाल है कोई भी सुचाव है तो कमेंट बुक्स में लिखतीजेगा साथ यगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दीजेगा मिलते हैं दोस्तों कले एक ऐसी नही जानकारे के साथ अ जा नहीं जादेगा शीजेग है और सब्सक्षी लोगेंगा जादेगा।